प्रभात बच्चों, आज हम अपनी व्याकरण की पुस्तिका कोपल की पाठ पाँच सर्वनाम पढ़ेंगे। सर्वप्रथम हम सर्वनाम की परिभाषा से परिचित होंगे, उसके बाद हम उनके भेदों के बारे में जानेंगे। तो चलते हैं सर्वप्रथम उसकी परिभाषा की तरफ।
सर्वनाम। आज हम सर्वनाम की परिभाषा और उनके भेदों के बारे में पढ़ेंगे। सर्वप्रथम इस उदाहरण के माध्यम से हम ये जानेंगे कि सर्वनाम किसे कहते हैं। गोपाल का जन्म मथुरा में कंस के कारागार में हुआ था। उनकी माता देवकी और पिता वसुदेव थे। वसुदेव ने उन्हें कंस से बचाने का उपाय सोचा। वे उन्हें लेकर कारागार से बाहर निकले। यमुना पार की और नंद के घर पहुँचे। अभी मैंने जितने सारे वाक्य कहे हैं, उनमें उनकी, उन्हें तथा वे शब्दों का प्रयोग हुआ है। ये सारे जो शब्द हैं, वे ही सर्वनाम हैं। अर्थात वे शब्द जो सभी नामों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा अनिश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा संबंधवाचक सर्वनाम, पांचवा प्रश्नवाचक सर्वनाम और अंतिम निजवाचक सर्वनाम। तो चलिए आज हम प्रथम पुरुषवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं इसके बारे में पढ़ें और जानने की कोशिश करें। वे शब्द जो बोलने वाले, सुनने वाले अथवा अन्य व्यक्ति के नाम के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं पत्र लिख रही हूँ, वह कल आया, तुम दूध बेचते हो, हम बाजार जा रहे हैं। यहाँ मैं और हम का प्रयोग बोलने वाले के लिए हुआ है, तुम का प्रयोग सुनने वाले के लिए और वह का प्रयोग अन्य व्यक्ति के लिए हुआ है। ये सारे पुरुषवाचक सर्वनाम हैं।
निश्चयवाचक सर्वनाम। किसी निश्चित व्यक्ति अथवा वस्तु के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग होता है, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह मानुज का घर है, यह कुतुब मीनार है। वह तथा यह दोनों ही शब्द घर और कुतुब मीनार की ओर निश्चित संकेत कर रहे हैं, अतः ये निश्चयवाचक सर्वनाम है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। वे सर्वनाम शब्द जिनसे किसी निश्चित वस्तु अथवा व्यक्ति का बोध नहीं होता, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे शायद आज वर्षा में कोई भीग रहा होगा। कुछ लोग हॉल में बैठे हैं। कोई तथा कुछ शब्द निश्चित वस्तु अथवा व्यक्ति की ओर संकेत नहीं करते। ये क्या कहलाएँगे? ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाएँगे। संबंधवाचक सर्वनाम। वे सर्वनाम शब्द जिनसे वाक्य के दूसरे शब्दों का संबंध जोड़ते हैं, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसने गोली चलाई वही पकड़ा गया। जिसकी, उसकी तथा जिसने वही के माध्यम से संबंध जुड़ रहा है, ये संबंधवाचक सर्वनाम है। प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्न पूछने के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग हम करते हैं, उन्हें हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे तुमने किसने भेजा? दादी माँ ने पूछा कौन है भाई? किसने तथा कौन शब्द प्रश्नवाचक है। अंतिम निजवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कर्ता अर्थात अपने लिए प्रयोग किया जाता है, उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं।
जैसे मैं अपना खाना स्वयं पकाती हूँ, मैं खुद तुम्हारे घर आई हूँ।
ये तो थी सारे सर्वनाम के भेदों की परिभाषा और उसके उदाहरण। उम्मीद करती हूँ आप लोग इसे भली भांति समझ पाए होंगे। दोबारा इसे पढ़ें और इसे समझने की कोशिश करें। धन्यवाद।